नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में एक बार फिर से एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि Classical Dance in India मैं लेकर आ गया हूं। आने वाले जो आपका Group D exam है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम लगातार Group D exam की तैयारी करा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करें तो इनमें से कौन सा पंजाब राज्य की नृत्य शैली नहीं है? मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो पंजाब राज्य की नृत्य शैली नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी नौटंकी। बात करें दोस्तों तो पंजाब के लोगों का जो उत्साह और जीवन शक्ति उनके लोक नृत्यों में दृढ़ता से प्रदर्शित होता है और पंजाब के लोक नृत्यों को पुरुष या महिला लोक नृत्यों के अनुसार वर्गीकृत किया जा सकता है। अगर पंजाब के लोक नृत्यों की बात करें दोस्तों तो भांगड़ा है, गिद्दा है, घामन है, झुमरी है, जूली है, डंकरा है और धूमल पुरुष लोक नृत्य हैं। जबकि अगर बात करें सम्मी, गिद्दा, जागो और किकली, ये महिला लोक नृत्य है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, घूमर नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है, मैक्सिमम बार एग्जाम में पूछता है दोस्तों। आपको बताना है इनमें से घूमर नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी राजस्थान। आपको बता दें कि घूमर जो कि राजस्थान का एक परंपरागत लोक नृत्य है और इसका विकास भील जनजाति ने मां सरस्वती की आराधना करने के लिए किया था और बाद में बाकी राजस्थान में इसे अपना लिया। और यह नाच मुख्यतः महिला घूंघट लगाकर और एक घुमेरदार पोशाक जिसे घाघरा कहते हैं पहनकर करती हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सत्रिया नृत्य कहाँ का नृत्य है? आपको बताना है जो सत्रिया नृत्य है वो किस राज्य का नृत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी असम। बता दें कि जो सत्रिया नृत्य है वो आठ मुख्य भारतीय शास्त्रीय नृत्य परंपराओं में से एक है और यह नृत्य असम का शास्त्रीय नृत्य है और इसे दो हज़ार में भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में शामिल होने का गौरव प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, होजगिरी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? बताना जो होजगिरी है वो किस राज्य से संबंधित नृत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी त्रिपुरा। बात करें होजगिरी की तो यह पूर्वोत्तर भारत के त्रिपुरा राज्य का एक लोक नृत्य है और यह रियांग समुदाय में छोटी लड़कियों द्वारा किया जाता है और इसमें वे घड़ों पर खड़े होकर अपने सिर पर बोतल या अन्य वस्तु लिए संतुलन बनाए हुए नृत्य करती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सदीर किस नृत्य शैली का प्राचीन नाम है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों ये क्वेश्चन है, आपको बताना जो सदीर नृत्य शैली है वो प्राचीन नाम क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी भरतनाट्यम। आपको बता दें कि जो सदीर है वो भरतनाट्यम का नाम है और इसकी उत्पत्ति तमिलनाडु में हुई है और यह एक एकल नृत्य है जो विशेष रूप से महिलाओं द्वारा किया जाता है दोस्तों। आगे देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों हमने आपके आने वाले Group D एग्जाम के लिए एक महत्वपूर्ण eBook तैयार करवाया है जो कि गणित का 500 प्लस है महत्वपूर्ण। ये जितने भी क्वेश्चन 500 प्लस प्रश्न है दोस्तों, सुपर गेस क्वेश्चन है आने वाले Group D एग्जाम के लिए, तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा दोस्तों eBook. आप इसे जरूर से जरूर लीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सारे के सारे प्रश्न ट्रिक के माध्यम से साधारण तरीके से बताया गया, जिससे आपको समझने में बहुत ही आसानी होगी दोस्तों, आपको बहुत मदद करेगा। इसके अलावा एक और हमारा eBook है दोस्तों सत्तर प्लस महत्वपूर्ण टॉपिक का, ऑल इन वन टॉपिक है दोस्तों, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं जो इस eBook से बाहर चला जाए, सारे के सारे टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आंसर विथ डिटेल के साथ आपको इसमें मिल जाएगा। आपके आने वाले एग्जाम के लिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण eBook है, जिसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहां से जाके आसानी से ले सकते हैं दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक और हमारे eBook है दोस्तों विज्ञान का एक हज़ार प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नों का, जो कि संभावित एग्जाम आने वाले जो RRC Group D exam उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो 1000 प्लस प्रश्न है दोस्तों, इसके पहले जितने भी मैक्सिमम एग्जाम हुए हैं रेलवे से संबंधित सारे के सारे प्रश्न हैं और विथ डिटेल के साथ में, सारे प्रश्न विथ डिटेल के साथ में हैं। तो आप इसे भी ज़रूर से ज़रूर ले लीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो कालबेलिया लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको बताना है कि जो कालबेलिया नृत्य है वो उसका संबंध किस राज्य से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी राजस्थान। बात करें कालबेलिया की तो इसी नाम की एक जनजाति द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला राजस्थान का एक भावमय लोक नृत्य है और यह जनजाति खासतौर पर इसी नृत्य के लिए जानी जाती है और यह उनकी संस्कृति का एक अभिन्न अंग है। और इस बात के नृत्य नृत्य की बात करें दोस्तों तो यह नृत्य नायक नायिका के प्रेम कथा पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, लावड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है, बताना है कि जो लावड़ी है वो किस राज्य की नृत्य शैली है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी महाराष्ट्र। बात करें लावड़ी की तो भारतीय परम भारतीय पारंपरिक गीत और लोक नृत्य के संयोजन ने महाराष्ट्र राज्य में ढोलकी की धुनों पर।
ढोलकी की धुनों पर प्रस्तुति दी। और लावड़ी लोक नृत्य की बात करें दोस्तों तो मध्य प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु के अन्य राज्यों में भी प्रमुख रूप से प्रसिद्ध है। और लावड़ी की बात करें दोस्तों तो यह शब्द लावण्य से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है सुंदरता। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सिक्किम में मुखौटा पहनकर कौन सा नृत्य किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बता रहा है दोस्तों कि जो सिक्किम में मुखौटा पहनकर कौन सा नृत्य किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी लामा नृत्य। बात करें लामा नृत्य की या अर्थात मुखौटा नृत्य बौद्ध भिक्षुओं द्वारा उनकी धार्मिक परंपराओं के रूप में किया जाता है और बौद्ध धर्म के महायान मत के महान संत गुरु पद्मसंभव की शिक्षा के अनुसार ये परंपराएं सिक्किम की धार्मिक पुस्तकों में सहीबद्ध हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, बीहू नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट बताना है जो बीहू नृत्य है वो किस राज्य का लोक नृत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी असम। बात करें बीहू की तो यह नृत्य भारत के असम राज्य का लोक नृत्य है जो बीहू त्यौहार से संबंधित है और यह खुशी का नृत्य युवा पुरुषों और महिलाओं दोनों द्वारा किया जाता है और इसकी विशेषता है फुर्तीली नृत्य मुद्राएं तथा हाथों की तीव्र गति। नर्तकी प्रारंभ पारंपरिक रंगीन असमिया पहनदान परिधान पहनकर यह नृत्य करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, उत्तराखंड में तलवार के साथ कौन सा नृत्य किया जाता है? आपको बताना है कि तलवार के साथ उत्तराखंड में कौन सा नृत्य किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी छलिया नृत्य। छलिया नृत्य जिसे छोलिया भी कहा जाता है, यह उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं क्षेत्र का एक प्रचलित लोक नृत्य है। यह एक तलवार नृत्य है जो प्रमुख शादी बारातों या अन्य शुभ अवसरों पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किस शास्त्रीय नृत्य में मुखौटों का प्रयोग किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बताना है कि कौन से शास्त्रीय नृत्य में मुखौटों का प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी कथकली। बात करें तो यह केरल की सुप्रसिद्ध शास्त्रीय रंग कला है कथकली और सत्रहवीं शताब्दी में कोट्टाकरमा तम्पुरान यानी राजा ने जिस रामनाट्यम का आविष्कार किया था उसी का विकसित रूप है कथकली। इसमें कलाकार स्वयं न तो संवाद बोलता है और न ही गीत गाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, कजरी लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है, आपको बताना है जो कजरी है वो लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B Uttar Pradesh.
कजरी जो कि पूर्वी उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध लोकगीत है। कजरी की उत्पत्ति मिर्जापुर में मानी जाती है और मिर्जापुर पूर्वी उत्तर प्रदेश में गंगा के किनारे बसा जिला है। यह वर्षा ऋतु का लोकगीत है। इसे सावन के महीने में गाया जाता है। यह अर्धशास्त्रीय गायन की विधा के रूप में भी विकसित हुआ और इसके गायन में बनारस घराने की खास दखल मिलती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, केरल में सर्वाधिक प्रचलित शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? आपको बताना है जो केरल में इनमें से कौन से नृत्य जो सर्वाधिक प्रसिद्ध है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कथकली। कथकली के बारे में मैंने आपको बताया, यह केरल में सर्वाधिक प्रचलित शास्त्रीय नृत्य है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, गौर मारिया किस राज्य का लोक नृत्य है? आपको बताना है कि इनमें से गौड़ मारिया जो है वो किस राज्य का लोक नृत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी छत्तीसगढ़। गौड़ नातिया नृत्य जो कि छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर जिले में गौड़ माड़िया जनजाति द्वारा किया जाता है और इस जनजाति का यह नृत्य बहुत ही हर्षोल्लास से परिपूर्ण, सजीव एवं सशक्त होता है। इस नृत्य की बात करें तो दोस्तों प्रायः विवाह के आदि अवसरों पर किया जाता है और इस नृत्य का नामकरण गौर भैंस के नाम पर हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भरतनाट्यम नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि जो भरतनाट्यम नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C Tamil Nadu. Bharatanatyam या सधीर अट्टम मुख्य रूप से दक्षिण भारत की शास्त्रीय नृत्य शैली है और इस नृत्य कला में भावम, रागम और तालम इन तीन कलाओं का समावेश होता है। भावम से भ, रागम से र और तालम से त लिया गया, इसलिए भरतनाट्यम यह नाम अस्तित्व में आया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सोनल मानसिंह निम्न में से किस नृत्य से संबंधित है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपको बताना है जो सोनल मानसिंह है वो इनमें से किस नृत्य से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी भरतनाट्यम। आपको बता दें कि सोनल मानसिंह जो कि एक भारतीय शास्त्रीय नर्तक हैं और गुरु भरतनाट्यम और ओडिसी नृत्य शैली हैं, जो अन्य भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली में भी कुशल हैं। इनको पुरस्कार भी बहुत से मिले हैं, जैसे 2003 में पद्म विभूषण मिला था और देश की दूसरी महिला बनी थी। संगीत नाटक अकादमी अवार्ड भी मिला है, राजीव गांधी एक्सीलेंट अवार्ड और इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड और मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास सम्मान भी मिला है और सबसे कम उम्र में पद्म भूषण सम्मान भी इनको मिला था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्न में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति ब्रह्मा से मानी जाती है? आपको बताना है कि इनमें से कौन से शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति ब्रह्मा से मानी जाती है। जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी भरतनाट्यम, जो कि ब्रह्मा से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इनमें से कौन गुजरात राज्य की नृत्य शैली नहीं है दोस्तों? आपको बताना है कि इनमें से गुजरात राज्य की नृत्य शैली कौन सी नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी रऊफ। रऊफ की बात करें दोस्तों ये तो जम्मू कश्मीर की है। और गुजरात के लोक नृत्यों की बात करें दोस्तों तो नाटक में भवई नृत्य के रूप में जाना जाता है और गरबा गुजरात का एक लोकप्रिय नृत्य है और भारत के सभी हिस्सों में प्रसिद्ध भी है। और गुजरात के सबसे लोकप्रिय नृत्यों में एक है डांडिया के नृत्य रूप को छड़ी नृत्य के रूप में भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है दोस्तों, आपको बताना है जो कुचिपुड़ी है वो किस राज्य की लोक नृत्य शैली है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आंध्र प्रदेश। बात करें कुचिपुड़ी की तो आंध्र प्रदेश भारत की प्रसिद्ध नृत्य शैली है और यह पूरे दक्षिण भारत में प्रसिद्ध है। इस नृत्य का नाम कृष्णा जिले के दीवी तालुक में स्थित कुचिपुड़ी गांव के ऊपर पड़ा, जहां के रहने वाले ब्राह्मण इस पारंपरिक नृत्य का अभ्यास करते थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन से नृत्य का संबंध उत्तराखंड से नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन सा नृत्य का संबंध उत्तराखंड से नहीं है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कजरी। कजरी नृत्य का संबंध उत्तराखंड से नहीं है, कहाँ से है? तो उत्तर प्रदेश से है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, बारदोछम लोक नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? <coughs> सॉरी, बारदोछम जो लोक नृत्य है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? इसके राइट आंसर की बात करें दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Arunachal Pradesh. Bardo Chham जो कि अरुणाचल प्रदेश का एक लोक नृत्य है और उत्तर पूर्व के लोगों के जातीय विभिन्न समूह के बीच एक महत्वपूर्ण अनुष्ठान है। कलाकार की बात करें तो रंगीन मुखौटे पहनते हैं और संगीत के साथ अच्छे और बुरे के बीच लड़ाई को लागू करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कौन एक उत्तर भारत का नृत्य है? इनमें से आपको बताना है कि कौन एक उत्तर भारत का नृत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कथक। बात करें कथक की नृत्य की तो यह उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। कथा कहे सो कथक कहलाए। कथक शब्द का अर्थ कथा को थिरकते हुए कहना है और प्राचीन काल में कथक को कुली कुशीलव के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, मधुरी लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? इस पे बताना है कि जो मधुरी लोक नृत्य है उसका संबंध किस राज्य से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, आंध्र प्रदेश। बता दें कि जो मधुरी नृत्य है वो आंध्र प्रदेश के जनजातियों द्वारा विशेष आदिवासी नृत्य है जो श्रावण की वर्षा के दौरान किया जाता है और यह नृत्य है जिसमें पुरुष और महिला लोग एक साथ भाग लेते हैं। अगला क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो मोहिनी अट्टम नृत्य रूप का विकास किस राज्य में हुआ था? चार ऑप्शन है, बताना है कि जो मोहिनी अट्टम नृत्य का विकास किस राज्य में हुआ था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी केरल में। बात करें मोहिनीअट्टम की तो भारत के केरल राज्य के दो शास्त्रीय नृत्यों में से एक है जो अभी भी काफ़ी लोकप्रिय है और केरल की एक और अन्य शास्त्रीय नृत्य है कथकली। मोहिनी अट्टम नृत्य शब्द मोहिनी के नाम से बना है और मोहिनी रूप हिंदुओं के देव भगवान विष्णु ने धारण इसलिए किया ताकि बुरी ताकतों के ऊपर अच्छी ताकत की जीत हो सके। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा ऐसा नृत्य है जो मुगल काल से चला आ रहा है? चार ऑप्शन आपके पास है, बताना है कि कौन सा ऐसा नृत्य है जो मुगल काल से चला आ रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी कथक, जो कि मुगलों के समय में भी युग में फारसी नर्तकियों के सीधे पैर से नृत्य के कारण और भी प्रसिद्ध हो गया। पैर पर 150 टखने की घंटी पहने कदमों का उपयोग कर ताल के काम को दिखाते थे और इस अवधि के दौरान चक्कर भी शुरू किया गया था। इस नृत्य की बात करें तो इस नृत्य में लचीलापन आ गया था। तबला और पखबाज इस नृत्य में पूरक हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, यक्षगान नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? आपको बताना है जो यक्षगान नृत्य शैली है उसका संबंध किस राज्य से है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी कर्नाटक। बात करें यक्षगान की तो कर्नाटक प्रदेश की एक सांप्रदायिक नाटक और नृत्य शैली है और यह कला आर्ट अथवा बयलाट नाम से भी जानी जाती है। अगला लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न से कौन सा नृत्य महाराष्ट्र संगीत थिएटर का प्रसिद्ध नृत्य है? बताना है कि इनमें से कौन सा नृत्य है जो महाराष्ट्र में संगीत थिएटर का प्रसिद्ध नृत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी तमाशा। बात करें इसकी तो मराठी संगीत रंगमंच का लोकप्रिय नृत्य रूप है और यह अक्सर भारत के महाराष्ट्र राज्य के भीतर स्थानीय या यात्रा करने वाले रंगमंच के समूहों द्वारा गायन और नृत्य के साथ प्रदर्शित किया जाता है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर हमारे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाइए दोस्तों, जिससे हम कोई वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।